हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? Friends, aaj ke is video का टॉपिक है कि प्रेग्नेंसी में कम भूख और ज़्यादा भूख क्यों लगती है और प्रेग्नेंसी में कम भूख लगने से या ज़्यादा भूख लगने से गर्भ में बच्चे पर क्या असर पड़ता है। और साथ में जैसे कि एक चीज़ मानी जाती है कि ज़्यादा भूख लगे तो लड़का होता है, कम भूख लगे तो लड़की होती है। तो इस बात को भी आज मैं क्लियर करने वाली हूँ कि ये किस हद तक सच है। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो को पूरा देखें, चैनल को SUBSCRIBE करें, पास में जो घंटी है उसको भी जरूर दबाएं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं प्रेग्नेंसी में भूख कम लगने के कारण। तो फ्रेंड्स, शुरुआती तीन महीने में, एक से तीन महीने जैसे आपकी प्रेग्नेंसी कंसीव होती है आपको पता चलता है, उससे पहले ही आपको उल्टी आना, चक्कर आना, मतलब मॉर्निंग सिकनेस की दिक्कत बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसमें से एक से तीन महीने आपको भूख नहीं लगती है। वो किसी को नहीं लगे क्योंकि ऑटोमेटिकली भूख कम हो जाती है जब आपको ऐसी दिक्कतें होती हैं। तो उल्टियाँ ज़्यादा होंगी तो कुछ खाने का दिल नहीं करेगा या कुछ खाते हैं तो उल्टी हो जाती है। तो इस बीच भूख कम लगना बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें घबराने की भी ज़रूरत नहीं है। इस बीच आपका दो से तीन किलो, चार किलो तक वजन कम भी हो जाता है तो भी आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। प्रेग्नेंसी में वैसे भी इतने ज़्यादा हार्मोनल चेंजेस होते हैं जिस वजह से क्या होता है, खाना अच्छा ही नहीं लगता, खाने को देख के ही उल्टी आती है। स्पेशली तीन महीने ये दिक्कत ज़्यादा लेडीज़ में होती है, कई लेडीज़ में पूरे नौ महीने तक ये दिक्कत होती है। तो फ्रेंड्स, वो एक नेचुरल चीज़ है कि आपको भूख नहीं लग रही है, लेकिन अगर ये सेकेंड ट्राइमेस्टर में भी रहता है, मतलब जैसे ही आपको चौथा महीना लग जाता है तब भी ऐसा ही है, तब भी आपको भूख नहीं लग रही है और आप कुछ खाते ही पीते नहीं हैं, तो फिर इससे गर्भ में बच्चे पर बहुत बुरा असर पड़ सकता है। सोचिए, अगर आप भूख नहीं लग रही है, आप कुछ खाएंगी नहीं, बच्चा पूरा आपके ऊपर ही तो डिपेंड है, जो आप खाएंगे वही तो बच्चे तक पहुंचेगा। जब आप खाएंगे नहीं कुछ भी तो क्या बच्चे तक पहुंचेगा? ना तो बच्चे तक पोषक तत्व पहुंचेंगे, ना तो बच्चे की ग्रोथ ठीक से होगी और ना ही बच्चे का वजन बढ़ेगा गर्भ में, तो फिर दिक्कत ही दिक्कत है। इसीलिए फ्रेंड्स, भूख लगे ना लगे, जैसे ही आपका सेकंड ट्राइमेस्टर लग जाता है, चौथा महीना लग जाता है, आपको खाना है, जो अच्छा लगे आपको वो खाना है, लेकिन खाना जरूर है। आपको उल्टी हो जाती है तो आप ट्राई करें, खाएं कुछ ना कुछ, उल्टी हो जाती है होने दीजिए, कुछ तो पेट के अंदर जाएगा, ट्राई करें। और पहले से मन बना के मत बैठ जाएं कि अगर मैं खाऊंगी तो उल्टी हो जाएगी। आप एटलीस्ट ट्राई करें, जो आपको अच्छा लगता है, आपको राइस अच्छे लगते हैं, आपको रोटी अच्छी लगती है, आपको सूप अच्छा लगता है, आपको दही अच्छा लगता है, जो भी आपको पसंद है जिससे आपको उल्टी की दिक्कत नहीं होती है या जिसको देख के आपको उल्टी नहीं आती। वैसे प्रेग्नेंसी में सभी चीज़ों को देख के उल्टी आती है मोस्टली, कि खाना देखो और खाना देखते ही गुस्सा आने लगती है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको खाना खाना है, अपने घर में बच्चे की ग्रोथ के लिए खाना खाना है, बच्चे की हेल्थ के लिए खाना खाना है।
खाना ज़रूर है। कुछ दिन होगा ऐसा, खाएंगी तो उल्टी ऐसा फील होगा, फिर जब आप रूटीन में कर लेंगी ना अपनी डाइट को, क्योंकि प्रेग्नेंसी में गर्भ में बच्चे के सही विकास के लिए एक हेल्दी डाइट लेना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आपको लेनी पड़ेगी, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि बच्चा आपके खाने का वेट करता है। जब आप कुछ खाएंगे तो बच्चे को भी फिर आहार मिलेगा ना, तो इसीलिए अपने बच्चे को ध्यान में रखते हुए आपको खाना ज़रूर है, एक हेल्दी डाइट ज़रूर फॉलो करनी है। तो आप प्रॉमिस कीजिए अब से आप अपनी डाइट पर ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये तो हुई कम भूख लगने वाली बात। अब बात करते हैं प्रेग्नेंसी में ज़्यादा भूख लगने के क्या कारण होते हैं। एक से तीन महीने वैसे ज़्यादा भूख लगने की दिक्कत नहीं होती, क्योंकि एक से तीन महीने उल्टी चक्कर जी मितलाने में सभी के निकल जाते हैं, सभी को एक से तीन महीने मॉर्निंग सिकनेस की दिक्कत होती है। लेकिन जैसे ही आपका सेकेंड ट्राइमेस्टर लग जाता है, तब अगर आपको ज़्यादा भूख लग रही है, बहुत अच्छी बात है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल है। आपका बच्चा चौथे महीने के बाद ग्रोथ लेना स्टार्ट कर देता है, बच्चे की डेवलपमेंट फास्ट हो जाती है, जिस वजह से जब बेबी गर्भ में ग्रो करेगा तो फिर आपके शरीर को कैलोरी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ने लगती है, इसीलिए आपको भूख ज़्यादा लगती है। तो आपको एक हेल्दी डाइट भी साथ में फॉलो करना है, ये नहीं कि भूख लगी तो कुछ भी उठा के आपने खा लिया उल्टा सीधा। जो भी खाना है आपको हेल्दी खाना है, ठीक है। हेल्दी खाएंगे तो गर्भ में बच्चे तक अच्छे से न्यूट्रिशन पहुंचेंगे और बच्चे का विकास भी अच्छे से होगा। तो भूख लगी है तो अच्छा खाएं, हेल्दी खाएं। बाहर की चीज़ों पे अगर मन है तो वो चीज़ें घर में बनाकर खाएं, कुछ भी हेल्दी तरीके से उनको बनाकर खाएं, जिससे कि बच्चे को फ़ायदे मिले, ना आपको नुकसान हो ना बच्चे को कोई भी नुकसान हो। बाहर की चीज़ें भूख लगने पर अगर आप खाते हैं, मैदा से बनी हुई, तेल से ज़्यादा बनी हुई चीज़ें, तो ये आपका वजन बढ़ाएंगी, ठीक है। घर में बच्चे का वजन नहीं बढ़ेगा, घर में बच्चा कमज़ोर का कमज़ोर ही रह जाएगा। इसीलिए भूख लगती है तो आप ड्राई फ्रूट्स लें, फ्रूट्स लीजिए, वेजिटेबल लीजिए, जूस लीजिए, आप दूध खूब पीजिए, दूध दलिया लीजिए, दाल लीजिए, कितनी सारी चीज़ें हैं हेल्दी डाइट में, वो आप ले सकते हैं। लेकिन एक बात का और ध्यान रखें, भूख लगती है तो इकट्ठा नहीं खाना है आपको कि बहुत सारा खाना आपने एक बार में ही खा लिया, भूख लगी। भूख लगती है तो आपको थोड़ा थोड़ा खाना खाना है। जैसे जो खाना आप एक बार में खाते हैं ना, उसको आपको तीन भाग में डिवाइड करना है, तीन भागों में आपको बांट लेना है, थोड़ा थोड़ा आपको तीन बार में खाना है। चाहे आप एक घंटे के गैप से खाइए, आधा घंटे के गैप से खाइए, लेकिन इकट्ठा खाना ना खा के थोड़ा थोड़ा खाइए, ठीक है। तो आप इससे क्या होगा कि गैस की समस्या से बचे रहेंगे, अपच की समस्या से बचे रहेंगे, ठीक है। तो आपको मतलब पेट से जुड़ी दिक्कतें नहीं होंगी और आपका डाइजेशन सिस्टम भी ठीक रहेगा। जैसे प्रेग्नेंसी में एक मंत्र है ना, खाने की क्वांटिटी नहीं क्वालिटी डिपेंड करती है। मतलब कि जो भी खा रहे हैं, जितना भी खा रहे हैं, थोड़ा ही खा रहे हैं, वो हेल्दी होना चाहिए, ठीक है। जरूरी नहीं आप इतना सारा खाएं, आप थोड़ा सा भी खा रहे हैं ना, वो भी अगर आप हेल्दी खा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, वो आपके बच्चे के लिए भी अच्छी है और आपके लिए भी अच्छी है। अब बात करते हैं, जैसे कि कई लोग दावा करते हैं कि जब भूख ज़्यादा लगती है तो गर्भ में लड़का पल रहा होता है, भूख कम लगती है तो लड़की पल रही होती है। तो फ्रेंड्स, प्रेग्नेंसी में भूख कम लगने से या ज़्यादा लगने से जेंडर का कोई भी कनेक्शन नहीं है, ये हमारे टोटली हार्मोनल चेंजेस पर डिपेंड करता है। किसी को प्रेगनेंसी में ज़्यादा भूख लगती है तो किसी को कम लगती है, इससे जेंडर का कोई भी कनेक्शन नहीं है। जैसे कि मेरे टाइम पे अब ये दावा ना फेल हो गया, वो कैसे कि मुझे बेबी गर्ल के टाइम पे ज़्यादा भूख लगती थी, मैं बेबी गर्ल के टाइम पे बहुत ज़्यादा खाया करती थी और मुझे बेबी गर्ल के टाइम पे मॉर्निंग सिकनेस की दिक्कत भी बहुत कम हुई, बहुत ही कम, केवल मेरा मन होता था बट मुझे उल्टियाँ वगैरह कुछ भी नहीं हुई बेबी गर्ल के टाइम पे। और बेबी बॉय के टाइम पे मुझे उल्टियाँ भी हुई, मुझे भूख भी बहुत कम लगी, लेकिन फिर भी मैं खाया करती थी। जितना भी खाएँ भूख कम लगती है, आधी रोटी खाएं, एक रोटी खाएं, जूस लें, लिक्विड ज़्यादा लें। लिक्विड ज़्यादा लेंगे तो आपको उल्टी भी नहीं आएगी और आपका पेट का पेट भरा रहेगा। लेकिन लेना ज़रूर है, कुछ ना कुछ सूप ले लें आप। जैसे तो मैं भी ऐसे ही किया करती थी, बेबी बॉय के टाइम पे जूस लिया करती थी, लिक्विड ज़्यादा लेती थी, लेकिन एक से दो रोटी भी खा लिया करती थी पूरे दिन में, सब्जी लिया करती थी, रायता लिया करती थी, दही भी लिया करती थी। तो कुछ ना कुछ लेते रहें, ठीक है। भूख कम लगने पर लापरवाही आप ना करें। तो फ्रेंड, भूख कम लगने या ज़्यादा लगने से जेंडर का कोई भी कनेक्शन नहीं है। इन फालतू की चीज़ों में ना पड़े, अपनी प्रेगनेंसी पर फोकस करें, अपनी प्रेगनेंसी पर ध्यान दें। प्रेगनेंसी हेल्थ ज़्यादा मैटर करती है, चाहे लड़का हो या लड़की हो, वो आपके ही बेबी है, हेल्दी तो उनको होना चाहिए ना। तो इसके लिए तो आपको पहले अपनी प्रेगनेंसी पर ध्यान देना है। जेंडर वेंडर आजकल छोड़ो, वो ज़माना गया कि लड़की होनी चाहिए या लड़का ही होना चाहिए, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें नहीं सोचनी चाहिए किसी को भी। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो घंटी है उसको भी जरूर दबाएं। Bye bye, take care, thank you so much.